श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र से बट रहे पूजित अक्षत जो निमंत्रण के तौर पर घर घर पहुंचाए जा रहे हैं, इन अक्षतों का घर पर पहुंचने के बाद हम इनका प्रयोग कैसे करें। जैसा कि आप सभी के यहाँ एक तारीख से पंद्रह तारीख के बीच भगवान श्री राम लला के पूजित अक्षत आ रहे हैं। पूजित अक्षत आपके घर आ रहे हैं। काफ़ी लोग विचार कर रहे हैं कि इस पूजित अक्षत का क्या करना है। बस आपको एक काम करना है। पूजित अक्षत का प्रयोग करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अक्षत के साथ हमें भगवान श्री राम के नवनिर्मित मंदिर का फोटो, साथ में एक पत्रक भी बांटा जा रहा है। श्री राम के नवनिर्मित मंदिर का फोटो आप अपने मंदिर में लगा दें और पत्रक को अच्छी तरह से पढ़ लें। पत्रक के अंदर श्री राम जन्मभूमि के मंदिर का विवरण किया गया है और पत्रक के दूसरे साइड पे विश्व के राम भक्तों से निवेदन किया गया है। तो आप इस पत्रक को ज़रूर पढ़ें। अब आइए जानते हैं कि पूजित अक्षत का हमें कैसे प्रयोग करना है। पूजित अक्षत का प्रयोग करने के लिए आपको सबसे पहले अक्षत लेना है, वो भी अपने घर का। अपने घर में रखे हुए शुद्ध अक्षत को आप एक कटोरी में ले लें। इसके बाद निमंत्रण के रूप में आपको जो पूजित अक्षत बांटे गए हैं, आए हुए हैं, इस अक्षत को आप अपने घर में पहले से रखे हुए अक्षत में मिला दें। कहीं किसी अच्छे कार्य से जाना हो तो उन अक्षतों का प्रयोग करिए। बच्चों के पढ़ने के स्थान पर अक्षत को रखिए। अपनी तिजोरी, अपनी अलमारी, अपनी रसोई घर तथा दुकान के गले में भी आप इस अक्षत का प्रयोग कर सकते हैं। इन अक्षतों को संभाल कर रखें, क्योंकि भगवान श्री राम के गर्भगृह के पूजित किए गए अक्षत हैं। इन अक्षतों का आप सदी प्रयोग करिए। तो इस विधि के तहत हम श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र से बट रहे पूजित अक्षत का प्रयोग अपने घर में सदकार्यों के लिए कर सकते हैं। आशा करती हूँ आपको मेरे द्वारा बताई गई यह जानकारी बहुत पसंद आई होगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, जय जय श्री राम।